Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल Matar paneer. मैं यहाँ पर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल Matar paneer बनाना बताऊँगी बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ। तो आप वीडियो को पूरा वॉच करिए। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करिए, शेयर करिए एंड मुझे कमेंट डाउन करके बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलिए हम जल्दी से अपनी जो Matar paneer की रेसिपी है वो बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर जिंजर ले लिया है, टमाटो लिए, फोर मैंने टमाटो लिए यहाँ पर, मैंने यहाँ पर फोर इंच जिंजर लिया है। आप देख सकते हैं पहले मैं इनको फ्राई कर लूँगी। चलिए हम इनको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर पैन ले लिया है, मैं इसमें हाफ टी स्पून ऑफ घी ले रही हूँ। आप यहाँ पर बटर भी ले सकते हैं और ऑयल भी ले सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर एक करी पत्ता ऐड कर लूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर करी पत्ता ऐड करूँगी और मैंने यहाँ पर दालचीनी ऐड कर ली है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक दालचीनी को तोड़ के ऐड कर लिया है टू पीस करके, और मैं यहाँ पर फोर इंच जिंजर ऐड करूँगी। इसको मैं पहले जिंजर को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अगर आप गार्लिक खाते हैं और आप अनियन खाते हैं तो आप गार्लिक और ऑनियन भी ऐड कर सकते हैं। सेम हमें पहले वही ऐड करना है और इनको फ्राई करना है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर कोई भी काजू का यूज़ नहीं करूँगी, कोई भी क्रीम का यूज़ नहीं करूँगी और कोई भी मलाई का यूज़ नहीं करूँगी। और मैंने यहाँ पर टमाटो ऐड कर दिए हैं। हम इन यहाँ पर अब वाटर ऐड करेंगे, आप देख सकते हैं। इनको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मैंने यहाँ पर one fourth cup of water add करा है और इसकी जो फ्लेम है मैंने यहाँ पर लो कर दी है। मैं इसको कवर कर देती हूँ। देखिए कवर करके मैं इसको फाइव मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लूँगी, जिससे कि हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएंगे। देखिए हमारे जो टमाटर हैं वो गल गए हैं। इसकी जो फ्लेम है मैं अब ऑफ़ कर देती हूँ। देखिए पहले मैं अपने टमाटर्स को चेक कर लूँगी कि अच्छे से गले हैं कि नहीं। मैंने इसकी फ्लेम ऑफ कर दी और मैं इनका ठंडा होने का वेट करूँगी। आप देख सकते हैं हम इन्हें अच्छे से ठंडा कर लेंगे। देखिए हमारे जो टमाटो हैं बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए हैं और मैं इसका एक पेस्ट बना के रेडी कर लेती हूँ। देखिए अगेन मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया, इसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑफ घी ऐड कर लिया। आप बटर भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर टू फिफ्टी ग्राम paneer ले लिया है। paneer को मैं फ्राई कर लूँगी लाइट ब्राउन होने तक। थोड़ा सा हम इसको फ्राई कर लेते हैं। ये टोटल ऑप्शनल है, बट paneer को फ्राई करने से जो paneer का टेस्ट है वो एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, लाइट क्रिस्पी क्रिस्पी सा टेस्ट आता है। हम यहाँ पर ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बहुत हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं मैं इसको एक बार अच्छे से चला देती हूँ पहले।
जो भी मैं इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ अपनी रेसिपी में, वो सब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट डाउन कर दूँगी, तो आप वहाँ से देख लें। मैं इसको हल्का सा कवर कर दूँगी क्योंकि जो हमारा paneer जब फ्राई होगा तो थोड़ी छींटें आएँगी, तो जिससे कि हमारी गैस पे छींटें आ जाएँगी तो गैस गंदी हो जाएगी, इसलिए मैंने इसको हल्का सा कवर कर दिया है। आप देख सकते हैं इसकी जो फ्लेम है वो भी हमने लो कर दी है। देखिए अब मैं एक बार ढक्कन हटा के इनको पलट देती हूँ। लो फ्लेम पे हम फ्राई करेंगे तो ये चिड़ा चिड़ा नहीं होगा। अगर आप इसको हाई फ्लेम पे फ्राई कर देंगे तो एकदम ही paneer जो होगा हमें खाने में चिड़ा चिड़ा सा लगेगा, इसलिए ही मैं लो फ्लेम पे इसको फ्राई कर रही हूँ। देखिए मैंने इसको पलट दिया है अच्छे से। देखिए ये लाइट ब्राउन हो गया है, बस हमें इतना ही फ्राई करना है। इसकी जो फ्लेम है मैं ऑफ कर देती हूँ और इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। देखिए हम अपने घर के ही मसालों से बहुत ही अच्छा एक मटर paneer बना के रेडी करने वाले हैं। ये जो हमारा इसमें घी बच गया था इसी में हम अपनी मटर paneer की सब्ज़ी बनाएंगे। मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वन फोर टी स्पून ऑफ हींग ऐड कर रही हूँ और मैं यहाँ पर हाफ टी स्पून ऑफ राई ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पर राई हमने जो है फ्राई होने देते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर स्पाइसेस ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर half teaspoon of red chilli powder add कर रही हूँ, वन फोर टी स्पून मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, वन फोर टी स्पून मैं यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और वन टीस्पून मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पर one four teaspoon red chilli powder add करूँगी। देखिए मैं यहाँ पर अपने टमाटो की प्यूरी ऐड कर देती हूँ और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसाले पहले ऐड करने से होता क्या है, हमारी जो ग्रेवी का जो कलर है बहुत ही अच्छा कलर आता है। बट आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि फ्लेम आपकी लो होनी चाहिए और आपका जो ऑयल है तेज़ हॉट नहीं होना चाहिए। अगर तेज़ गर्म ऑयल में आप मसाले डाल देंगे तो मसाले आपके जल जाएंगे, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। मैं इसको कवर होने के लिए रख देती हूँ जिससे कि हमारी ग्रेवी अच्छे से पक जाएगी। थ्री टू फोर मिनट में हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक जाएगी, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पर सॉल्ट ऐड कर दूँगी, हमने अपनी सॉल्ट ऐड नहीं करा था और मैं यहाँ पर वन टीस्पून ऑफ मैंने यहाँ पर सॉल्ट ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने इसको कवर होने के लिए मैं रख देती हूँ जिससे कि हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छे से पक जाएगी। देखिए ग्रेवी में से तेल निकल गया है। मैं इसको एक बार अच्छे से चला देती हूँ और मैं यहाँ पर फ्रेश मटर ऐड करूँगी। अब तो मार्केट में ईज़िली मटर मिल जाती हैं, मिल रही हैं, तो मैं यहाँ पर फ्रेश मटर ऐड कर रही हूँ वन कप। मैंने अपनी मटर को पहले बॉयल नहीं करा है, आप बॉयल करके भी ऐड कर सकते हैं।
देखिए, हमने यहाँ पर मटर को ऐड कर दिया है। मैं यहाँ पर अब वाटर ऐड करूँगी। हाफ़ कप मैंने यहाँ पर वाटर ऐड करा है, आप देख सकते हैं। और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अब हम इसको पकने के लिए अच्छे से रख देंगे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए, जिससे कि हमारे जो मटर paneer है वो अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में। देखिए कितना अच्छे से हमारी जो ग्रेवी है वो पक रही है, साइड से तेल निकल गया है। अब हम इसमें अपना जो फ्राई paneer था, जो हमने paneer को फ्राई करा है, मैं वो ऐड कर देती हूँ जल्दी से। देखिए मैंने यहाँ पर paneer ऐड कर दिया है और मैं इसको मिक्स कर दूँगी। अगेन हम इसको एक बार और पकने के लिए रख देते हैं। फाइव टू सेवन मिनट में हमारा जो फाइनल मटर paneer है वो बन के रेडी हो जाएगा। देखिए फाइव मिनट हो गए हैं और हमारा जो मटर paneer है वो कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है, विदाउट काजू, विदाउट क्रीम और विदाउट मलाई। देखिए हमने इसमें कोई भी काजू का यूज़ नहीं करा है, कोई भी मलाई का यूज़ नहीं करा है, बिल्कुल भी क्रीम का यूज़ नहीं करा है, कुछ भी हमने यूज़ नहीं करा है। घर के ही सामान से हमने कितना अच्छा मटर paneer बना के रेडी करा है। देखिए मैं यहाँ पर वन टीस्पून ऑफ कसूरी मेथी ऐड करूँ। कसूरी मेथी को मैं हैंड से क्रश करके ऐड करूँगी, जिससे कि इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आता है। इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। देखिए ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। देखिए हमारा जो मटर paneer है वो बनके रेडी हो गया है। मैं इसको एक सर्विंग बाउल में सर्व कर लेती हूँ। देखिए मैंने इसको सर्विंग बाउल में सर्व कर लिया। कितना अच्छा हमारा मटर paneer बनके रेडी हुआ है। ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड मुझे फीडबैक कमेंट डाउन करके बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। Thank you, thanks for watching, bye bye.